हेलो एविर्वन, कैसे आप सब? आप सब का अपने चैनल में स्वागत है आज मैं आपको मोटिवेशनल क्योट सुनाना चाहता हूं आप ध्यान से सुनें सफलता अगर आप पाना चाहते हैं तो सफलता आपके एक कदम चूमेगी अगर आप जो काम करते हैं उस काम से प्यार करते हो तो दिन बर आप उसी की बाते करते हो तो और अगर आप स्फलता पाना चाहते हैं दिन रात आप उसी काम के बारे में सोचे जो आप करते हैं उसके लिए दिन रात एक कर सकते हो उसे सोचकर आप मोटिवेट हो और जो कारे आप करते हैं उस पर निरंतर कारे करते रहें और उस कारे को आप पूरे जनून के साथ करें उसमें नया सीखते रहें सफलता चाहिए तो खुद को बस में रखें ना कि दूसरों को तो ये सफलता के कुछ नियम अगर आप सफलता पाना चाहते हैं तो अपने आपको द्रिड़क संकल्पी बनाएं और आगे मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि जिन्दगी क्या है एक्चुनल में जिन्दगी को देखने के अलग-लग नजरी होते हैं तो जिन्दगी को देखने का नजरी आपका क्या होना चाहिए एक बार समूंदर के किनारे एक लहर आई और एक बच्चे की चपल कोपने साथ बहा कर ले गई बच्चे ने रेट पर उंगली से लिखा समूंदर चोर उसी समुंदर के दूसरे किनारे पर कुछ मचवारों ने खूब सारी मचलियां पकड़ी और एक मचवारे ने रेत पर लिखा समुंदर मेरा पालनहार है एक युवक समुंदर में डूब कर मर गया तो उसकी पत्नी ने रेत पर लिखा समुंदर हत्यारा है वही एक किनारे पर एक बिखारी रेथ पर टेर रहा था उसे लहर के साथ टेर कर आया एक मोती मिला उसने रेथ पर लिखा समुंदर दानी है अचानक एक बड़ी लहर आई और सारे लिखे को मिटा कर चली गई लोग समुंदर के बारे में कुछ भी कहें लेकिन विशा समुंदर अपनी लहरों में मस्त रहता है अपना क्रोध और शांती अपने हिसाब से तै करता है अगर आप समुंदर बना चाते हो तो मिरने पर ध्यान ना दें जो करना है अपने हिसाब से करें जो गुजर गया उसकी चिंता ना करें हार, जीत, सुख, दुख, उना पाना इन सब के चलते मन विचलित ना गर अगर जिंदगी सुख और शांती से बरी होती है तो इनसान जनम लेते समय रोता नहीं जनम के समय रोना और मर कर रुलाना इसी के बीच के संगर्श बरे समय को जिंदगी कहते हैं तो आपको ये मोटिवेशनल क्योर्स कैसे लगे क्या आप इन से मोटिवेट हुए अगर जिन्दगी में कुछ करना चाहते हैं तो आप अपने काम के प्रती लगाव रखें और अगर ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए शेर कीजिए और चैनल को सबस्क्राइब कीजिए बेल वाला बड़न जरूर दुबाएं ताकि हम ऐसी कोई और वीडियो डलें तो उसकी नोटिवेशन आपको मिल जाए थैंक यू